सिंटेक्स प्लास्टिक क्या अभी हमें इस टाइम पे इस स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? क्या प्राइस फॉरकास्टिंग होने वाली है, क्या TARGET होने वाले हैं इसके? सर हमने आपकी प्रीवियस वीडियो देख के इन्वेस्ट करा था, हमने अभी प्रॉफिट बुक नहीं करा है, तो अभी हमें और इन्वेस्ट करना चाहिए या प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए? हम फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं तो हम किस पॉइंट पे फ्रेश बाइंग करें और TARGET क्या होने वाला है, डिटेल में फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस सिंटेक्स प्लास्टिक के मैं आपके साथ करने वाला हूं। My name is Utkarsh Sharma, this is Market Prime और आप सभी का स्वागत है आपके इस यूट्यूब चैनल पर। आपने अभी तक हमारी फैमिली ज्वाइन नहीं करी ना, प्लीज Market Prime को सब्सक्राइब करके हमारे फैमिली मेंबर बन जाइए। All right, current market price आप देख पा रहे होंगे 2.50 का है, फेस वैल्यू एक रुपए की। अगर मैं आपसे वन मंथ रिटर्न की बात करूं ना, 16.67% के इसने नेगेटिव रिटर्न दिए हैं। वन ईयर के अंदर इसने 49.49% के नेगेटिव रिटर्न दिए हैं और फाइव ईयर के अंदर तो इसने 97.98% के नेगेटिव रिटर्न दे दिए हैं। लेकिन आप इस चीज को देख के ये डिसाइड मत करिएगा कि अभी आपको इस पॉइंट पे इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अगर मैं आपसे मार्केट कैप की बात करूं ना, 157 करोड़ का इनका मार्केट कैप है, 52 वीक का हाई था 5.89 का और 52 वीक का लो था 0.55 का, 0.60 पे मैंने एक सिंटेक्स प्लास्टिक पे वीडियो बनाई थी बहुत पहले, अगर आप देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा। उस टाइम पे मैंने कहा था कि आपको इस स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट कर लेना चाहिए। अगर आपने उस टाइम पे इन्वेस्ट करा था ना, आपको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। आप फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं, मैं बताने वाला हूं किस प्राइस पे आपको इसके अंदर बाय करना है और आने वाले TARGET क्या होने वाले हैं। अगर मैं आपसे बुक वैल्यू की बात करूँ ना, 23.76 की book value, return on capital employed है 5.51%, रिटर्न ऑन इक्विटी है 2.37%। अगर मैं आपसे पी रेशियो की बात करूं, नेगेटिव के अंदर 0.14 का है, प्राइस टू बुक वैल्यू है 0.04 की, सेक्टर पी है 19.88 का और सेक्टर पीबी है 1.82 का। अगर मैं आपसे सेल्स की बात करूं ना, सिंटेक्स प्लास्टिक की मार्च 18 के अंदर 5492 करोड़ की थी, जो कम होकर मार्च 19 में हो गई थी 4701 करोड़ की। अगर प्रेजेंट ईयर की अभी बात करूं ना, 1888 करोड़ की सेल्स के अंदर आप गिरावट देख रहे हैं मार्च 18 से कितनी ज्यादा गिरावट है। अगर मैं आपसे वहीं ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करूं, 674 करोड़ का मार्च 18 में इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट था, मार्च 19 में था 571 करोड़ का और प्रेजेंट ईयर में नेगेटिव में 164 करोड़ का इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट। अगर मैं आपसे नेट प्रॉफिट की बात करूँ ना, मार्च 18 के अंदर थी 138 करोड़ का नेट प्रॉफिट था, वो कम होके मार्च 19 में हो गया था 94 करोड़ का। उसके बाद प्रेजेंट ईयर में 1129 का नेगेटिव क्या है। वहीं मैं आपसे शेयर कैपिटल की बात करूँ ना, 63.10 के शेयर कैपिटल है, रिजर्व है इनके पास 7449 के। अगर मैं आपसे डेट की बात करूं ना, तो डेट इनका पहले था 0.95 का, अभी भी इनका है 0.95 का। डेट अगर मैं आपसे बात करूं, इनका इंक्रीज हुआ है डेट, लेकिन अभी इतना ज़्यादा डेट नहीं है इनके पास, तो आप एक बार इन्वेस्ट करने से पहले इसमें ये चीज़ देख सकते हैं। इतना ज़्यादा अमाउंट इन्वेस्ट मत करिएगा, आगे और बताने वाला हूँ इन्वेस्टमेंट क्या करना है आपको इसके अंदर। कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी की बात करूँ ना, मार्च 17 के अंदर थी करोड़ की, जो मार्च 18 में हो गई थी 565 करोड़ की और मार्च 19 में थी 261 करोड़ की। वहीं मैं आपसे शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर इस पर बात करूं तो प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग को इसके अंदर कितना ज़्यादा कम करा है आप देख पा रहे होंगे। सितंबर 19 में थी तो 30.46% की और मार्च 20 में 13.11% की। तो आप देख पा रहे होंगे प्रम और प्लेज है इनके 24.3% के, एफ I I से 0.47%, डी I I से 14.01% के, बैंक से 0.31%, इंश्योरेंस जीरो है, म्यूचुअल फंड जीरो है, अदर्स है 72.42% के। तो सर अगर आप इस स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट करना चाहते हैं ना तो आपको 1.70 से इसमें इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट करना चाहिए। आपको एक साथ पूरा पैसा इसके अंदर इन्वेस्ट नहीं करना, बहुत कम अमाउंट आपको इसके अंदर इन्वेस्ट करना है, क्योंकि अगर उसकी PRICE उससे भी ज़्यादा कम जाती है ना तो आप एक बार एवरेज भी कर सकते हैं। यही मैं आपसे कह रहा हूँ, आपको एक साथ पूरा अमाउंट इन्वेस्ट नहीं करना और आप इतना पैसा इसके अंदर इन्वेस्ट मत कर दीजिएगा कि आपकी रातों की नींद खराब हो जाए, सिर्फ आपको सिंटेक्स प्लास्टिक के बारे में दिखता रहे कि ये स्टॉक ऊपर कब जाएगा। तो सर ये एक पैनी स्टॉक है, तो इसमें सोच समझ के इन्वेस्टमेंट करिएगा। वहीं मैं आपसे बात करूँ ना, 18 सितंबर 2019 को इसने हाई बनाया था 5.75 का, उसके बाद इसके अंदर गिरावट थी। 19 नवंबर 2019 को ही ये लो बना चुका था 1.15 का, लेकिन गिरावट ने रुकने का नाम नहीं लिया। ट्वेंटी फिफ्थ मार्च 20 को ये लो बना चुका था 0.55 का, 0.60 के ऊपर मैं आपको बोल चुका था इसके अंदर कि आपको इस स्टॉक में इन्वेस्ट कर लेना चाहिए। लेकिन उसके बाद इस स्टॉक ने जब मैंने बताया था उसके कुछ टाइम बाद इसके अंदर रिकवरी देखने को मिली थी, कंटिन्यू अपर सर्किट पे अपर सर्किट इस स्टॉक में लगे थे और यह हाई बना चुका था 3.60 का 6 जुलाई 2020 को। लेकिन उसके बाद इसमें थोड़ी सी हमें गिरावट देखने को मिली थी। 29 जुलाई 2020 को इसने लो बनाया था 2.25 का। अगर आपको अभी इसमें इन्वेस्ट करना है थोड़ा सा आप वेट कर लीजिए, इसके अंदर आप इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं 1.70 से 1.75 के बीच में। थोड़ा सा टाइम लगेगा उस PRICE को आने में, लेकिन वहां पे आने के चांसेस हैं इसके, तो आप उस टाइम पे इसके अंदर फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। अगर आपने इसके अंदर दो रुपए के ऊपर इन्वेस्ट कर रखा है ना, आप अभी थोड़ा सा वेट करिए, आप एक या दो वीक में आप इसके अंदर प्रॉफिट बुक भी कर सकते हैं, आधा माल आप इसके अंदर बेच सकते हैं। पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके Market Prime फैमिली मेंबर बन जाइएगा।